कि आप सब लोग मैं आज आइल में पहले भी बनाती हूं रेटा ऑनियन आइल मैं सुछे आपके साथ आज शेयर कर देती हूं आपको भी साइडिस्क कुछ आप खरीते हैं तो इस्तमाल करते हैं पहले से तो आप गर्पी भी बना सकते हैं और नए प्रेंट्स हैं जिनको हेर आइल में बनाती हूं मैं कीज़े बनाती हूं रेटा ऑनियन आइल में ग्रेंडेंडर कर लेती हूं कर दो ृच झाल झाल अच्छा फाइं पेस्ट बन चुका है ऐसे ही बनाना है इसे मीडियम में ही रखिए और जैसे थोड़ा गरम हो रहा थे मैं अब इसके इंदर डाल दूंगी यह बला इसे आउनियन तो रड़ थे यह कड़ी पता डालने से ना ग्रीन कलर आया है अब एकडम तयार हो गया देखिए कैसे ब्राउन कलर हो गया बीच में जो डाला था मैंने प्याज अब मैं इसे चान लूंगी बन चुका है अब आयल मेरा अब मैं इसे चान लेती हूं आप चनी से भी चान सकते हूं मेरा मैं कपड़े सी चान लूंगी अप्यूंधा रब आड़का अभाय को जाई लाई लूंगी लूंधा आपटोँम मैं लूंगी रफस्धूंग ठॉिछरा फफे एक समय uh झपुछ झाओ यूल नहम क्या सक्टेश मैं यूल कर दो यह देखिए बन जुका मेरा आयल अब थोड़ा सा गरम है अभी मैं इसका डखन नहीं बंद करूंगी थोड़ा खंडा होने के बाद करूंगी जे जो सावान टाला था ना बीच में मैंने और लसन और प्याज कड़ी पत्ता वह सब है इसे मैं कैसे इस्तमाल करेंगे आप वह भी बताऊंगी आयल मेरा बन चुक है देखिए मैं इसे ज्यादा नहीं बनाती हूं मैं मंतली ऐसे बनाती हूं इसे इत्त तो जे जो बचा हुआ मेरा मटीरियल है ना उसके अंदर मैंने डाला था सामान उसे मैं ऐसे फैंकना नहीं है इसे एक स्पून लेके और एक स्पून आमले का लेते हैं दो गंटे-डाइगंटे उसके बार श्यांपू करेंगे तो बालों की ग्रोथ तो आपको समझ आएगा जब आप लगाएंगे और आप आमले का लगाना चाहते हो आमले का लगा लीजिए नहीं तो रेटे का पाउडर भी इसमें मिक्स करके लगाएंगे तो उतन आइल बनाने का तरीका आपको कैसा लगा आप अपने फ्रेंस और फैमिली के साथ शेयर कर सकते हूं और फिर मिलती हूं नेक्स्ट वीडियो में बाइबाइबाइब फैंस